हेलो मित्रों, स्वागत है आपका मुकेश Lal Coaching Classes में। देखिए, आप सभी को बहुत बड़ा कंफ्यूजन था रेलवे ग्रुप डी का रिजल्ट के लेकर। आप बार बार आप ये बच्चे जो है, ज़्यादातर बच्चे जो हैं वो परेशान हो रहे हैं कि सर रेलवे का जो रिजल्ट आया हुआ है उसमें काफ़ी ज़्यादा घोटाला हुआ है, उसमें बहुत ज़्यादा करप्शन हुआ है। तो आपको रेलवे आज जो है एक नया नोटिस निकाला है जिसमें आपके सारे सवालों का जो है वो जवाब दे दिया है। तो अगर आपको जानना है कि नॉर्मलाइजन नॉर्मलाइजेशन जो मार्क्स होता है वो किस प्रकार से निकाला जाता है, आपका जितना भी रो मार्क्स आ रहा है आप खुद से अपना नॉर्मलाइजेशन मार्क्स कैसे निकाल सकते हैं, उसको जानने के लिए इस वीडियो को पूरा आप देख लीजिएगा। इस वीडियो में आपको पूरा एकदम क्लियरिटी हो जाएगी कि जो भी रेलवे का जो प्रोसेस है नॉर्मलाइजेशन का वो कैसे होता है, क्यों होता है, ये सारा चीज़ का आपको जानकारी मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं my dear. सुनिए, रेलवे जो नया नोटिस निकाला है इसमें सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हैं जिसमें वो बताया है कि नॉर्मलाइजेशन मार्क्स को लेकर जो भी आपके मन में जो डाउट है, जो सवाल है, उसको सारा हम क्लियर कर रहे हैं। पहला सवाल हम आपको बताते चलेंगे और उसका क्या रेलवे जवाब दिया है वो भी हम आपको धीरे धीरे करके एक एक करके बताते चलेंगे। पहला सवाल उन्होंने पूछा है कि why examination is conducted in multiple section, यानी कि जो आपका एग्जामिनेशन जो हुआ है वो अलग अलग शिफ्ट में या अलग अलग सेशन में क्यों हुआ है। तो आपको बता दें कि रेलवे का जो एक्सपेक्टेशन था उससे ज़्यादा नंबर में जो कैंडिडेट थे वो फॉर्म को भर दिए थे। इसके वजह से आपको बता दें कि लगभग एक दशमलव आठ नौ करोड़ यानी डेढ़ करोड़ से भी ज़्यादा, पौने दो करोड़ से भी ज़्यादा कैंडिडेट थे उन्होंने ग्रुप डी के लिए फॉर्म अप्लाई किया। इसके वजह से इतना सारा बच्चों का एग्जाम लेना था, इसके वजह से उन्होंने टोटल एक सौ तिरपन शिफ्ट में यानी एक सौ तिरपन सेशन में उन्होंने टोटल एग्जाम को कंडक्ट करवाया। तो ये मेन वजह बताया जा रहा है कि आपको जो अलग अलग शिफ्ट में जो पेपर देना पड़ा यही मेन वजह था, क्योंकि नंबर ऑफ कैंडिडेट जो थे वो काफ़ी ज़्यादा थे। आइए बात करते हैं सवाल नंबर दूसरा का, वाई नॉर्मलाइजेशन नेसेसरी, नॉर्मलाइजेशन की आवश्यकता क्यों पड़ी। देखिए my dear, इसका जवाब रेलवे क्या दिया है कि देखिए जब अलग अलग शिफ्ट में, मल्टीपल शिफ्ट में, मल्टीपल सेशन में जब सेम सिलेबस के लिए अलग अलग जब हम एग्जाम कंडक्ट करवाते हैं तो उसमें डिफिकल्टी लेवल जो होता है क्वेश्चन पेपर का वो अलग अलग होने की प्रोबेबिलिटी जो है वो बढ़ जाती है। अब मान लीजिए किसी बच्चों को आसान सवाल मिल गया, किसी बच्चों को टफ सवाल मिल गया, तो इससे बच्चों का जो, जो टैलेंट है वो पता नहीं चल पाता। यही मेन वजह था कि सभी को, सभी को समान करने के लिए क्वेश्चन पेपर के लेवल को एक समान करने के लिए नॉर्मलाइजेशन की आवश्यकता पड़ी। रेलवे बोर्ड ने तीसरा खुद सवाल किया कि RRB had conducted examinations in multiple section, यानी RRB जो था वो मल्टीपल सेशन में एग्जाम को कंडक्ट करवाया। इन द पास्ट ऑल्सो, क्या पहले भी करवा चुका है या और वहां पे भी क्या इन्होंने नॉर्मलाइजेशन रखा था? तो आपको बता दें हाँ, यस, नॉर्मलाइजेशन पहले भी किया जा चुका है, ये 2000 से ही चलता आ रहा है, इस बात का रेलवे ने बताया। अगला सवाल उन्होंने कहा है is normalization some Sort of grace marks, क्या ये ग्रेस मार्क्स की तरह होता है? तो उन्होंने जवाब दिया नहीं, ये ग्रेस मार्क्स की तरह नहीं होता है। ये हमारा क्या है, एक, एक रूल है, एक मैथमेटिकल और स्टैटिकल एक प्रोसेस है जिसके वजह से, जिसके जो एक फार्मूला के बेसिस पे हम जो है वो नॉर्मलाइजेशन करते हैं। अगला सवाल वो कह रहे हैं कि so can normalization result in reduction as well as increase in the marks as compare to the raw marks. क्या आपका जो रॉ मार्क्स आया है उससे नॉर्मलाइजेशन के बाद का मार्क्स कम हो सकता है या ज़्यादा हो सकता है? इन्होंने जवाब दिया हाँ, ऐसा हो सकता है। आपका जो भी रॉ मार्क्स आया है, यानी अगर मान लीजिए आपका मार्क्स 72 आ रहा था तो हो सकता है ये 50 हो जाए, हो सकता है ये 100 चला जाए, ऐसा हो सकता है। यानी कि आपका मार्क्स जो है वो घट भी सकता है, आपका मार्क्स जो है वो बढ़ भी सकता है, ऐसा हो सकता है। अगला सवाल इन्होंने कहा है this means the performance of candidate is statistical जजेस based on, on all the candidates he she is competitive with, यानी कि जो भी जज किया जा रहा है उनके साथ जो बच्चे बैठे थे क्या उनके साथ में किया जा रहा है? यस, हाँ, the process involve raw score of the candidate mean and standard deviation of the raw marks, यानी कि जो भी बच्चे एग्जाम दिए हैं उनका मीन और स्टैंडर्ड डेविएशन मार्क्स को लेकर हम लोग क्या किए हैं तो नॉर्मलाइजेशन निकाले हैं। अगला सवाल कह रहा है what is raw score, how raw score is calculated. Raw score क्या है और ये कैसे कैलकुलेट किया जाता है? तो आपको बता दें रॉ स्कोर के बारे में कि कैसे जो रॉ स्कोर है वो आपका कैलकुलेट किया जाएगा। मान लीजिए टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन जो था वो 100 था, आपका पेपर जो हुआ है 100 मार्क्स का हुआ है। नंबर ऑफ क्वेश्चन इग्नोर्ड, यानी जो क्वेश्चन है यानी कि जो गलत हो सकता है, मल्टीपल ऑप्शन हो सकते हैं। मान लीजिए 2 को हटा दिया गया तो 100 में से 2 को हटाइएगा तो अब आपके पास टोटल कितने बच्चे हैं तो 98 बच्चे हैं। अब देखिए मान लीजिए नंबर ऑफ क्वेश्चंस अटेम्प्ट, यानी आप जो है वो 60 क्वेश्चन को अटेम्प्ट लिए हैं जिसमें से 54 आपका सही है और 6 आपका गलत है, ऐसा सपोज कर लीजिए। जब आपका 6 गलत है तो 1/3 आपका निगेटिव था, यानी कि 3 क्वेश्चन पे 1 मार्क्स आपका कट जाएगा, यानी कि 6 गलत है तो 2 मार्क्स आपका कट जाएगा, यानी कि टोटल पॉजिटिव मार्क्स आपका यहाँ पे 54 आया है और टोटल गलत के वजह से 6 गलत की वजह से 2 मार्क्स आपका घट जाएगा, तो नेट स्कोर आपका जो आया वो 52 आया। लेकिन 52 कितना में से, तो 98 क्वेश्चन में से, क्योंकि आप में से 2 क्वेश्चन को हटा दिया गया है, तो इसीलिए इसको पहले 52 डिवाइडेड बाय 98 मल्टीप्लाई बाय 100 करके सभी को एक समान करके आपका मार्क्स जो आया वो 53.06 आया। आइए अगला सवाल की तरफ बढ़ते हैं, यानी कि आपका जो रॉ स्कोर आया वो आपका आया रॉ स्कोर 53.06 आया। अगला सवाल कह रहा है कि this means it does not involve human intervention, यानी कि इसका मतलब हो गया कि इसमें कोई ह्यूमन का हाथ नहीं है। तो हाँ बिल्कुल सही समझ रहे हैं, ये बिल्कुल टोटली का टोटली जो है वो कैलकुलेटर करता है, इसमें कोई भी ह्यूमन जो है वो पैरामीटर यूज नहीं होता है। अगला सवाल आपका कह रहा है कि can candidate of same session have variation in the increase decreases in the marks after normalization. क्या एक ही शिफ्ट में बच्चा एक ही शिफ्ट में दो बच्चों का क्या नॉर्मलाइजेशन मार्क्स एक का कम और एक का ज़्यादा बढ़ या घट सकता है? तो हाँ, ऐसा हो सकता है, ऐसा ये फॉर्मूला है और ऐसा डिफरेंट कैंडिडेट का जो अलग-अलग डिफरेंट जो मेंशन अर्लियर होता है, जो बताया गया है उसके अकॉर्डिंग से आपका जो मार्क्स है वो एक ही शिफ्ट में, सेम शिफ्ट में दो बच्चों का अलग-अलग बढ़ सकता है और घट सकता है, ऐसा हो सकता है। अगला सवाल कह रहा है कि the normalised marks of of my competitor has increase as compare to his raw marks but my raw marks and normalisation marks are same. यानी कह रहा है कि मेरे जो, मेरे सेम शिफ्ट में जो मेरा, अ, मेरा एक, अ, मित्र जो था वो जो एग्जाम दिया था उसका रो मार्क्स जो था वो ज़्यादा था और मेरा, मेरा मान लीजिए कम था, बट नॉर्मलाइजेशन के बाद उसका ज़्यादा हो गया और मेरा सेम क्यों रह गया। यानी अगर दोनों का मान लीजिए अगर सेम था तो नॉर्मलाइजेशन के बाद एक का मार्क्स जो है वो ज़्यादा हो जाता है, एक का कम हो जाता है, ऐसा क्यों होता है? तो आपको बता दें कि एक ऐसा स्टैटिकल प्रोसेस है, एक ऐसा स्टैटिकल पैरामीटर है, नीचे आपको हम बताएंगे, जिसके माध्यम से mean marks and standard deviation marks, ये स्टैंडर्ड डेविएशन क्या होता है, मीन मार्क्स क्या होता है, अभी हम आपको बताते हैं। उसके वजह से ऐसा हो सकता है कि अलग-अलग शिफ्ट में या तो सेम शिफ्ट में आपके मार्क्स जो हैं वो कम ज़्यादा हो सकते हैं आपके दोस्त के मुकाबले में। अगला सवाल कह रहा है but so many candidates have scored marks higher than hundred, यानी कि बहुत सारे बच्चे जो हैं वो सौ से मा-, ज़्यादा मार्क्स लाए हैं, ऐसा हो सकता है क्या? तो बिल्कुल हो सकता है। इन द नॉर्मलाइजेशन प्रोसेस, यानी नॉर्मलाइजेशन के प्रोसेस में this is possible to case of very good performance in the difficult session, यानी जिस बच्चे का सेशन काफ़ी टफ था वैसे बच्चों का मार्क्स जो है सौ से ज़्यादा हो सकता है। मान लीजिए डिफिकल्ट सेशन में कोई बच्चे का नब्बे मार्क्स आया है और नॉर्मलाइजेशन ऐसा पैरामीटर है, नीचे आपको बताएंगे, जिसमें आपका मार्क्स जो है वो हंड्रेड मार्क्स से ज़्यादा हो सकता है। अगला सवाल कह रहा है is this the first time that candidates have got, got normalisation score more than hundred, क्या ये पहला टाइम है जब बच्चे जो हैं वो सौ से ज़्यादा मार्क्स आए हैं? तो नहीं my dear, ऐसा पहला बार नहीं आया, इसके पहले भी एग्जाम्स हुए हैं जहाँ पे मार्क्स जो था वो नॉर्मलाइजेशन वो हंड्रेड से ज़्यादा आ चुके थे। अगला सवाल कह रहा है is there any chance in the, the normalisation process formula for C N number दो दो हज़ार अठारह, क्या दो दो हज़ार अठारह में उसके अलावा कोई दूसरा फार्मूला यूज किया गया है? तो साफ साफ कह दिया गया है नहीं, ऐसा दूसरा कोई फार्मूला यूज नहीं किया गया है, जो दो हज़ार, दो हज़ार से चल रहा है वही इस बार भी यूज किया गया है। अब देखिए मेन सवाल जो आपका था वो यहीं पे है और इसी के लिए आप इतने देर से इस वीडियो को देख रहे थे कि what is the normalisation process adopted in the C N दो दो हज़ार अठारह, यानी कि ग्रुप डी के पेपर में जो नॉर्मलाइजेशन हुआ है उसको कैसे नॉर्मलाइजेशन किया गया है, इसको बड़े ध्यान से आप समझिएगा। देखिए पहले तो आप फार्मूला याद रखिएगा कि एक्स एन का मतलब हो गया कि आपका यही नॉर्मलाइजेशन मार्क्स है, एक्स एन जो है आपका नॉर्मलाइजेशन मार्क्स है, आपका, आप जिस शिफ्ट में आप पेपर दिए हैं आपका नॉर्मलाइजेशन मार्क्स है।
एस टू क्या है, तो S two standard deviation of the raw marks of base session. ये बेस सेशन क्या है हम आपको बताएंगे थोड़ा देर के बाद कि जितना भी आपका पेपर हुआ, जितना भी आपका एग्जाम हुआ, जैसे आपको ऊपर में ही बता दिया गया था कि एक सौ तिरपन शिफ्ट में पेपर हुआ है, तो एक सौ तिरपन शिफ्ट में पेपर होने के बाद एवरेज निकालने के बाद जिस शिफ्ट में, जिस शिफ्ट में रॉ मार्क्स का एवरेज सबसे ज़्यादा था वही शिफ्ट को बेस सेशन लेता है। थोड़ा देर में आपको और क्लियर करेंगे। एस वन क्या है, तो standard deviation of the raw marks of the candidate session, यानी आप जिस सेशन में एग्जाम दिए हैं उस सेशन का आपका रॉ मार्क्स का स्टैंडर्ड डेविएशन क्या रहा है। और एक्स जो है वो है आपका raw marks of the candidate which is be to be normalised, यानी एक्स क्या है वह रॉ मार्क्स है जिस बच्चे का, यानी आपका नॉर्मलाइजेशन करना है, आपका रॉ मार्क्स है ये। इसके बाद एक्स एवरेज क्या है, तो एक्स एवरेज है आप जिस पे, जिस शिफ्ट में आप पेपर, जिस सेशन में आप पेपर दिए हैं उसका रो मार्क्स का एवरेज, और एक्स वाई एवरेज जो है my dear यहाँ पे वो क्या है, तो बेस सेशन का जो है वो एवरेज है। आपको फॉर्मूला में देख सकते हैं एक्स एन यानी normalisation marks equal to S two by S one into X minus X average plus Y average, ये फॉर्मूला है। अब इस फॉर्मूला पे देखिए नीचे अप्लाई करने जा रहे हैं, यानी कि how base session is decided, base session कैसे डिसाइड करता है, तो among session having seventy percent and the above the average attendance of the session, the one, the one with maximum value of the mean raw score is taken to be base, यानी जिसमें मैक्सिमम रॉ स्कोर आएगा उसी को क्या लिया जाएगा, तो आपको बेस सेशन लिया जाता है। अब देखिए समझिएगा बेस सेशन क्या है। यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पे बताया गया है कि मान लीजिए कि नौ सेशन का एक पेपर लिया गया है, नौ सेशन का, हालांकि इस बार आपका एक सौ तिरपन सेशन है, लेकिन एक सौ तिरपन का दिखा नहीं सकता, काफी लंबा वीडियो हो जाएगा और पीडीएफ भी लंबा हो जाता है। आपको नौ से आपको दिखाने की कोशिश किया गया है। नौ सेशन में मान लीजिए mean of the raw marks यहाँ पे दिखा रहा है, पहला सेशन का मान लीजिए उनतीस आया, सभी बच्चे जितना मार्क्स आया सभी बच्चों का मार्क्स ऐड कर दिया गया, divided by total number of candidate कर दिया गया, उससे मीन ऑफ रॉ मार्क्स आ गया, कितने जो है वो मीन आ गया। यहाँ पे standard deviation of the raw marks हो गया, ये आपका स्टैंडर्ड डेविएशन है, यहाँ पे आपका स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल लिया गया। इसके बाद इसी प्रकार से सारे शिफ्ट का यहाँ पे रो मार्क्स निकाल लिया गया और सारे शिफ्ट का यहाँ पे स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल लिया गया। अब इसके बाद देखिए क्या किया गया, ये देखा गया कि इसमें से रो मार्क्स में से किसका रो मार्क्स सबसे ज्यादा है, तो यहाँ पे देखिए सेशन नंबर सेवन का रो मार्क्स सबसे ज्यादा है अड़तीस दशमलव थ्री टू, यानी इसी को क्या लिया गया है, तो बेस सेशन लिया गया है। टोटल चीज इसी पे डिपेंड करेगा। अब देखिए कैसे बनाना है समझिए। मान लीजिए आप सपोज कर लीजिए कि आप, आप किसी सेशन, सेशन नंबर एट में आप बैठे हैं और आपका जो रॉ मार्क्स आया है वो पचहत्तर मार्क्स आया है, यानी पचहत्तर आपका काट पीट कर आया हुआ है। तो कैसे निकाला जाएगा समझिए। सबसे पहले एस टू लेंगे, तो एस टू तो यहाँ पे अठारह दशमलव थ्री टू दिख रहा है स्टैंडर्ड डेविएशन पूरे बेस सेशन का। इसके बाद एस वन लिया जाएगा, तो एस वन आपका कितना यहाँ पे दिखाई दे रहा है, आप कौन से शिफ्ट में बैठे थे, तो सेशन नंबर एट में, तो सेशन नंबर एट का स्टैंडर्ड डेविएशन कितना है, तो बारह दशमलव छः आठ है, तो यहाँ पे बारह दशमलव छः आठ ले लिया गया। इसके बाद एक्स एवरेज, एक्स एवरेज बोले तो आप कौन से सेशन में बैठे थे, तो सेशन एट में बैठे थे, तो उसका आपका रो मार्क्स का क्या रहा है, तो 21.31 आपका रहा है, यानी कि एवरेज रहा है। इसके बाद टोटल का, यानी टोटल जो बेस सेशन था, बेस सेशन आपका 38.32 था, ये वाई एवरेज ले लिया गया बेस सेशन का, और आपका कितना मार्क्स आ रहा था, तो 75 आ रहा था। अब इसको देखिए इस फार्मूला में पुट किया गया, और इस फार्मूला में पुट करने के बाद जब आप खुद कैलकुलेटर से या कैलसी से आप जब कैलकुलेट करेंगे तो आपका जो मार्क्स आ जाएगा वो एक सौ पंद्रह दशमलव आठ नौ आ गया। That means normalization marks hundred से ज़्यादा जा सकता है, एब्सोल्युटली जा सकता है। इसके बाद देखिए my dear same process अपनाया गया है। एक बच्चा जो सेशन एट में बैठा हुआ है उसका 35 मार्क्स आया हुआ है, तो 35 मार्क्स वालों के लिए जब निकाला गया तो उसका मार्क्स आ गया 58.09, यानी यहाँ भी बढ़ा है। इसके बाद देखिए एक बच्चों का लिया गया कि जिसका 35 मार्क्स है और उसी सेशन में बैठा हुआ है, सेम सेशन में बैठा हुआ है, तो उसका जो मार्क्स आ गया है आप यहाँ पे देख सकते हैं, पहला वाले का ज़्यादा आया था, इसका 40 आ गया है, 35 से थोड़ा सा बढ़ा। अब देखिए यहाँ पे एक बच्चे का दिखाया गया है कि भैया 40 मार्क्स इसका आया हुआ है रो मार्क्स, और 40 मार्क्स से इसका देखिए 40 आ गया, यानी कोई भी चेंजिंग नहीं हुआ। इस फार्मूला पे आप पुट करके देख लीजिएगा, यानी कि बढ़ भी सकता है, घट भी सकता है, नहीं भी बढ़ सकता है, सेम भी रह सकता है। और यहाँ पे देखिए एक बच्चे का तेईस आया था और तेईस से यहाँ पे इसका सत्ताईस हो गया, मतलब यहाँ पे भी क्या हुआ है तो ज़्यादा हुआ है। उसी प्रकार से अगला शिफ्ट में देखिए यहाँ पे तेईस है, यहाँ पे सत्ताईस हुआ है, मतलब नॉर्मलाइजेशन मार्क्स में आप कह सकते हैं my dear कि बढ़ाया भी जा सकता है और आपका घट भी सकता है, डिपेंड करेगा कि आप किस सेशन में और किस शिफ्ट में आप बैठे हुए हैं। तो आई होप my dear आपको सारा डाउट जो है वो क्लियर हो गया होगा। अगर अभी भी आपको कोई डाउट होगा तो आप मुझसे पर्सनली आप मुझे मेल कर सकते हैं Lal coaching classes at the rate of Gmail dot com पर, या तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के आप बता सकते हैं, फिर से एक वीडियो के माध्यम से हम आपको बता देंगे। अब जिन बच्चों का एग्जाम हो चुका है, जिनका रिजल्ट आ चुका है, वह उनको कॉन्ग्रेचुलेसन। बाकी लोग नेक्स्ट एग्जाम की तैयारी कीजिए एनटीपीसी के लिए, और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। इसी प्रकार का जानकारी हम आपको आगे आने वाले वीडियो में भी देते रहेंगे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए all the best, take care, bye bye, thank you.